अगर आप भी मेरी तरह हफ्ते में एक बार chicken खाना पसंद करते हैं, लेकिन बनाने में झंझट होता है कि हर बार इतना लजीज, इतना जूसी हम chicken कैसे बनाएं, लेकिन एक ही पॉट में, तो आज मैं कुकर में बनाने वाली हूँ chicken gravy. जी हाँ, जिसकी आप ग्रेवी देख ही सकते हैं कितनी गज़ब की लग रही है, कलर कितना औसम आया है हमारे chicken की ग्रेवी में। अगर मैं इसकी आ, अंदर की बात करूँ कि हमारी जो chicken है कितना मेल्ट हुआ है, ये देखिए एकदम जूसी, एकदम घुला हुआ, जैसे मुंह में ही जाते ही घुल जाए, ऐसे हमारे पीसेस हुए हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना देरी करते हुए। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, कुकर चढ़ा लेते हैं और जो भी आप तेल खाते हो वो अपना तेल गरम कर ली कर लीजिए, दो बड़े चम्मच। Chicken मैंने यहाँ पर 500 ग्राम के आसपास लिया है। तीन से चार बार बढ़िया से अच्छे से वॉश कर लिया है, कट्स भी लगा ली हैं अच्छे से, जो भी पीस बड़े हों। और मैंने यहाँ पर सरसों का तेल का यूज़ किया है, क्योंकि सरसों के तेल में जो chicken बनता है नेक्स्ट लेवल का बनता है, बहुत ही गज़ब का बनता है, जैसे कि कुछ लोगों को पता भी होगा। कुछ खड़े गरम मसाले मैंने इसमें डाले हैं जिससे कि फ्लेवर बहुत ही गज़ब का आएगा, अंदर तक chicken के हमारे फ्लेवर चला जाएगा। क्यों? क्योंकि हम यहाँ पर सबसे पहले chicken को फ्राई करने वाले हैं। तेल में हल्का सा नमक डालेंगे जिससे कि नमकीन सा फ्लेवर आ जाए हमारी बोटियों में। और अच्छे से इसको हम पहले यहाँ पर क्या करेंगे ना, फ्राई करेंगे। हल्की सी हल्दी भी डाल सकते हैं अगर कलर आपको उठाना है तो। ये देखिए मीडियम टू हाई फ्लेम पर बढ़िया से अपने chicken को यहाँ पर आपको फ्राई करना है। ज़्यादा नहीं, पाँच से छः मिनट लगेंगे, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा क्योंकि हम सारा काम यहाँ पर हाई फ्लेम पे करेंगे। अच्छा सा यहाँ पर जो chicken है हमारा, देखिए कितना बढ़िया से फ्राई हो गया है। जो chicken की चिकनाहट होती है ऊपर तक वो ख़त्म हो गई है, एक लेयर्स है जो अच्छी सी वाइट हो गई है chicken की। तो एक एक पीस को मैं यहाँ पर निकाल करके अलग कर रही हूँ जिससे कि तेल मेरा निकल ना जाए कुकर में से। और इसको मैं निकाल करके अलग रखूँगी जिससे कि हम पहले मसाला जो है फ्राई कर लें। अब मैंने यहाँ पर दो हरी मिर्च, दो इंच अदरक का टुकड़ा और 10 से 15 लहसुन की कलियाँ ली हैं जिसको मैंने बढ़िया से पीस लिया था, वही मैंने डाला है और इसको भून लिया है। अब मैंने यहाँ पर दो बड़े साइज़ के प्याज को कद्दूकस करके लिया है, आप चाहे तो बारीक बारीक चॉप चॉप भी कर सकते हैं। अच्छा, अब प्याज को हमको बढ़िया से भूनना है ताकि जब हम इसको मसाला बनाएं तो बहुत ही बढ़िया सा एक टेक्सचर आए, क्रीमी क्रीमी सा हमारा ग्रेवी बने। तो जो प्याज है बढ़िया सी ब्राउन हो जानी चाहिए, ये देखिए इस तरीके से। अब मैंने यहाँ पर दो टमाटर रखे थे, टमाटर खट्टे नहीं होने चाहिए बिल्कुल भी, एकदम लाल लाल वाले टमाटर लेंगे तो ग्रेवी बहुत ही गज़ब की बनती है। दो टमाटर मैंने बढ़िया से चॉप करके इसमें डाले हैं। अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल देते हैं जिससे कि मसाला हमारे जले नहीं। और बेसिक से हम यहाँ पर मसाले डालेंगे जो सभी के किचन में रहते हैं, जैसे कि एक से डेढ़ चम्मच मैंने धनिया पाउडर डाला है, लाल मिर्च पाउडर डाला है डेढ़ चम्मच और आधा चम्मच हल्दी पाउडर है। मोटी कूटी लाल मिर्च भी डाली है मैंने जिससे कि जो तीखापन है वो मुझे बहुत ही बढ़िया लगता है। थोड़ा सा ज़ीरा पाउडर भी डाला है और थोड़ा सा मैंने यहाँ पर काली मिर्च का पाउडर भी डाला है। मैंने कहा ना एकदम तीखा सा बनाएंगे आज हम। अगर आप कोई चीज़ अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग अकॉर्डिंग कम करना चाहते हैं तो कम भी कर सकते हैं, जैसे आप काली मिर्च स्किप भी कर सकते हैं। मैं इसको ढक करके हल्का सा पानी डाल करके मसाले को बढ़िया से भुनाई कर रही हूँ। दो से तीन मिनट के लिए मैंने मसाले को बढ़िया से भुना है। दो बार मैंने इसको ढक ढक कर बनाया है, भुना है मसाले को, लेकिन दिखाया मैंने एक ही बार है ताकि आपको ज़्यादा लंबी वीडियो ना देखनी पड़े। मसाला बढ़िया से मैंने भून लिया है। अब मैं यहाँ पर chicken के पीसेस डाल रही हूँ और chicken के पीस डाल करके मसाले में एक बार हम घुमा लेते हैं, जिससे कि chicken पे अच्छा सी मसाले की कोटिंग हो जाए, जो फ्लेवर है मसाले का वो भी chicken के अंदर चला जाए। अच्छा, नमक अभी नहीं डाला था तो अब इस स्टेज पे हम लोग अपना नमक जो है यहाँ पर ऐड कर लेते हैं। और ये देखिए क्या बढ़िया सा मस्त सा कलर आया है। एक मिनट के लिए फिर से हम मैं इसको ढकना चाहूँगी क्योंकि नमक डाला है ना, तो बढ़िया सा ये देखिए क्या गज़ब का मज़ा ही आ गया। आ गया ना मुंह में पानी आप लोगों के लिए भी। चलिए हल्का सा पानी डाल लेते हैं, ज़्यादा नहीं, सिर्फ मैं यहाँ पर एक से डेढ़ ग्लास का पानी का यूज़ कर रही हूँ। जितनी भी आप ग्रेवी खाना पसंद करते हैं उतना यहाँ पर आप पानी डाल करके ग्रेवी को एडजस्ट कर सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, इसको पकने के लिए छोड़ देंगे। जैसे ही हल्का सा बॉईल आएगा यहाँ पर पानी में, अपनी ग्रेवी में, इसको मैं ढक करके रख दूँगी। एक सीटी आने देंगे हाई फ्लेम पर, फिर मीडियम फ्लेम पर पाँच से सात मिनट पकाएंगे। उसके बाद गैस को बंद कर देंगे। और गैस को बंद करने के बाद एकदम से कुकर खोलना नहीं है, एकदम प्रेशर ठंडा हो जाने देना है। कुकर भी थोड़ा ठंडा हो जाए जब आप देखिएगा, ये देखिए क्या कलर निकल कर आया है हमारे chicken में। एक ही बार एक ही पॉट में हमने बनाया है chicken. इसका जो फ्लेवर है, जो टेस्ट आएगा, बहुत ही बढ़िया आएगा। मैंने लास्ट में थोड़ा सा गरम मसाला, कस्तूरी मेथी डाली है। आप यहाँ पर अदरक भी डाल सकते हैं स्लाइस करके, हरी मिर्चें भी डाल सकते हैं स्लाइस करके, बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी डाल सकते हैं, जो भी आपकी पसंद हो। लेकिन मैंने बहुत ही आसान तरीके से बता दिया है, जो कि घर में ही सामान रखे थे बस उसी से बताया है। कोई भी तिगड़मबाजी इसमें नहीं सेट करी है। बस ये चीज़ ध्यान रखना है कौन सी चीज़ कब डालनी है, कितनी भुनाई करनी है। तो बस इस चीज़ का जब आप ध्यान रखेंगे तो आपका chicken एकदम बढ़िया ढाबा स्टाइल chicken curry बन करके तैयार होगी। आप इसे चावल से, नान से, रोटी से, जिस भी चीज़ के साथ खाएंगे इसका स्वाद आपकी ज़ुबान से जाने नहीं वाला है। आप इसको कब ट्राई करने वाले हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपके प्यारे प्यारे कमेंट्स मुझे पढ़ने में बहुत ही अच्छा लगता है। आप मेरी इस वीडियो को कौन से शहर से देख रहे हैं मुझे वो भी ज़रूर बताइएगा, और ताकि मैं आपका तहे दिल से धन्यवाद कर सकूँ। मिलूंगी अगली बार एक नई रेसिपी के साथ, एक नए वीडियो के साथ। जब तक अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए। Take care and bye bye guys. Thank you for watching.